हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं हूं मनीष और मैं लेके आया हूं एक और नया व्लॉग आपके लिए खास। जी हां, इस व्लॉग में आज मैं आपको दिखाने वाला हूं मेरे होम टाउन गुलाबी नगरी जयपुर की एक और खास जगह। फिलहाल जिस जगह मैं खड़ा हूं उस जगह का नाम है चरण मंदिर। जी हाँ, चरण मंदिर इस जगह का नाम क्यों है, कैसे है, यह मैं आपको बताता हूं। और वो जो जगह यहाँ से जो हम जाएंगे उस जगह का नाम है जयगढ़ फोर्ट। तो पहले चरण मंदिर को देखते हैं, फिर जाएंगे जयगढ़ फोर्ट। और इसका नाम चरण मंदिर इसलिए है कि कहा जाता है कि यहाँ पे अंदर जो चरणों के निशान है वो श्री कृष्ण और गायों के हैं, द्वापर समय से, द्वापर काल जो था उसी काल के हैं। तो आइए अंदर चलते हैं। तो मेरे साथ में आज फिर से मौजूद हैं मेरे जिगरी मित्र कुलदीप, और ये है चरण मंदिर। ये देखिए आप, यहाँ पे भगवान कृष्ण के चरणों के जो निशान हैं वो किस वजह से है कि कहा जाता है, जैसे कि हमें बाबा जी ने अभी बताया था कि यहाँ पे नंद बाबा ने एक रात्रि यहाँ बिताई थी और उस दौरान जो है एक सर्प ने उनका पैर पकड़ लिया था, नहीं छोड़ रहा था, उसको अध आधी जली हुई लकड़ी से भी मारा गया तब भी उसने पैर नहीं छोड़ा। तो भगवान कृष्ण जो है वो आते हैं, उसके फन को कुचल देते हैं, तब जाके उसका उद्धार होता है और ये जो जगह है चरण मंदिर कहलाई। ये हम आपको बाहर से दिखा सकते हैं, अंदर जो वहाँ पे जो चरण है भगवान के, वहाँ पे शूट करना अलाउड नहीं है, इसलिए हम वो आपको नहीं दिखा सकते हैं। उसको देखने के लिए, उन चरणों के दर्शन करने के लिए आपको यहीं पे आना होगा। वो जो इमारत है, वो जो मीनार है, उसे देखकर आपको एक गाना भी याद आ जाएगा। तो जो गर्व फिल्म है उसका जो गाना था शिल्पा शेट्टी और सलमान खान पे फिल्माया हुआ, वह गाना यहीं पे शूट हुआ था चरण मंदिर के अंदर। धन्यवाद बाबा जी। अब मैं और कुलदीप बढ़ते हैं हमारी आज की मंजिल जयगढ़ फोर्ट की तरफ। जी हाँ, जहां पे आप देखेंगे दुनिया की सबसे बड़ी तोप, जयबाण तोप। और साथ ही उस किले से जुड़ी हुई एक और खास बात, एक खजाने की बात। क्या है वो बात, वो मैं बताऊंगा किले के अंदर पहुंचकर। अब ये जो राइट हैंड साइड वाला रास्ता है ये जयपुर की तरफ जाता है और लेफ्ट हैंड साइड का ये जो रास्ता है यह जाएगा जयगढ़ फोर्ट की तरफ। तो लीजिए दोस्तों, सामने है हमारी मंजिल आज की, जयगढ़ का किला, जिस पे लहरा रही है ये पताका, पंचरंगी पताका। और यह झंडा पांच रंग का इसलिए है क्योंकि यह जो जयगढ़ का किला है आज भी जयपुर की रॉयल फैमिली के अंडर ही है। और पांच रंग जयपुर की रॉयल फैमिली ने इसलिए हासिल किए थे झंडे के कि जयपुर की जो फैमिली है, रॉयल फैमिली, इसने पांच रियासतों पर विजयश्री की प्राप्ति की थी। जी हाँ। और इस किले के अंदर आप कार से भी जा सकते हैं, चाहे तो आप बाहर भी ये पार्किंग में खड़ी कर सकते हैं।
तो दोस्तों टिकट हमने ले ली है, हम कार से ही अंदर जाएंगे। कार अंदर ले जाने के जो है हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा हैं, बाकी हम दोनों के जो है वो सेवेंटी सेवेंटी वन फोर्टी, तो टोटल लगे हैं टू फोर्टी। तो दोस्तों हम दाखिल हो चुके हैं जयगढ़ किले के अंदर और यह किला जो है आमेर के किले और नाहरगढ़ के किले के मुकाबले काफ़ी खुला खुला है, क्योंकि इस किले का यूज़ किया जाता था आर्मी के रहने के लिए। तो दोस्तों कार को कर दिया है फिलहाल पार्क और हम दोनों आ गए हैं उससे बाहर और अब आपको लेके चलते हैं जयबाण तोप के पास, दुनिया की सबसे बड़ी तोप। अब आपको बताते हैं इसकी क्या क्या खासियत थी, इसका निर्माण कैसे हुआ था। ये देखिए आप, इसका ये जो पहिया है यह कितना बड़ा है। यह है तोप का पिछला हिस्सा। ये देखिए आ चुके हम बिल्कुल तोप के सामने। इसका निर्माण सत्रह सौ बीस में सवाई जयसिंह के समय में किया गया था। इस किले के अंदर ही इसका निर्माण हुआ था अलग अलग पार्ट्स के रूप में, और फिर हाथियों की मदद से इसे यहाँ लाकर असेंबल किया गया था। और यह जो तोप है सिर्फ एक बार ही चलाई गई थी, वो भी टेस्टिंग के लिए। इसके बाद में इसे कभी नहीं चलाया गया था। इसके अंदर जो बारूद भरा गया था, गन पाउडर जो भरा गया था, वो था सौ किलो। तो इससे जो गोला चला था वो यहाँ से जाके गिरा था पैंतीस किलोमीटर दूर चाकसू नाम के गांव में, और वहां पे जो एक तालाब बन गया था उसे कहा जाता है गोलीमार तालाब। तो चलिए अब इस तोप की क्या है और खास बात बताता हूं आपको। तो दोस्तों ये जो तोप की बैरल है इसकी लंबाई है बीस फीट और इसका वजन है करीबन पचास टन। और ये जो तोप है इसकी पूरी लंबाई जो है वो है बत्तीस फीट और गाड़ी का जो वजन है वो है दो सौ टन। तो इस तोप का जो टोटल वजन है वो हो गया है ढाई सौ टन। ढाई सौ टन वजनी ये तोप और कहीं पे आप नहीं देख पाएंगे, इसके लिए आपको जयपुर ही आना पड़ेगा। और जयपुर में भी कहाँ, जयगढ़ के किले के अंदर। एकदम नली के मुंह पे आप देख रहे हैं ये जो हाथी जैसी आकृति है, ये गणेश जी का प्रतीक है ये हाथी। और यह जो किला है और ये जो तोप है आज भी जयपुर के जो राज परिवार के अधीन ही है। तो दशहरे के टाइम पे जब शस्त्र पूजन किया जाता है तब इस तोप की भी पूजा की जाती है। तो ये जो आप बीच में जैक सिस्टम देख रहे हैं, इसको छह आदमियों की मदद से यूज करके, प्रयोग करके इस बैरल को ऊंचा नीचा किया जाता था और इस तोप को घुमाने के लिए चार हाथियों का प्रयोग किया जाता था। जी हाँ, चार हाथी मिलकर इस तोप के डायरेक्शन को चेंज कर पाते थे। इतनी आसानी से होने वाली चीज़ नहीं थी ये। आप समझ सकते हैं कि ये तोप अपने आप में कितनी स्पेशल है। ये जो बैरल के पिछले हिस्से के अंदर ऊपर बने हुए जो दो पक्षी देख रहे हैं, इसके पास में होल होता था जिसके अंदर सौ फीट लंबी बत्ती लगाई गई थी और इसको चलाने वाला जो व्यक्ति था आग लगाने के बाद में इधर इस तरफ पीछे बने water tank के अंदर कूद गया था ताकि उसके कानों को डैमेज ना हो। आइए आपको वो water tank भी दिखाते हैं। यह होता था एक water tank, यहाँ पे पहले पानी भरा गया था। किले का जो भी वैसे बारिश का पानी आता था वो यहाँ पे वैसे भी इकट्ठा किया जाता था, लेकिन जब तोप चलाई गई थी तो इसे पानी से पूरा भरा गया था और आग लगाने वाला जो व्यक्ति है वो इसके अंदर कूद गया था। तो दोस्तों, भले ही वो बंदा आग लगाने वाला इस टैंक में कूद गया था, लेकिन फिर भी उसके जो कानों के पर्दे हैं वो फट गए थे और साथ ही किले की जो दीवारें हैं उनको भी नुकसान पहुंचा था और जो आसपास के गांव थे वहां भी थोड़ी क्षति हुई थी। इसलिए इसके बाद में इस तोप को कभी नहीं चलाया गया था, सिर्फ टेस्टिंग हुई थी तभी यह तोप चली थी। तो पहले बैरल के अंदर आगे बारूद भरा जाता था, उसके बाद में गोला डाला जाता था और फिर पीछे बत्ती लगाकर उसमें आग लगा दी जाती थी। यह फंक्शन होता था, इस तरीके से तोप चला करती थी। और इस तोप के अंदर जंग ना लगे इसके लिए इसे सप्त धातुओं से बनाया गया था। आइए अब आपको दिखाते हैं इसका पहिया। जो पहिया है उसकी ऊंचाई कितनी है। देख रहे हैं आप, ये तोप का विशालकाय पहिया। इस पहिए की ऊंचाई है नौ फीट, लगभग छह फीट का मैं हूं और ये जो तोप है भाई ये जो है नौ फीट के पहिए वाली। और यहां से आप देख सकते हैं जल महल का नज़ारा बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है हमें। और वो है आमेर का मावठा, मावठा झील। तो अब आपको बताता हूँ किले की दीवार के अंदर ये जो बने हुए छेद हैं, ये होल्स हैं, इनका क्या यूज होता था। सबसे पहले आप ये देखिए, ये वाला जो होल है, इससे जैसे ही हम देखते हैं तो इससे हमें काफी दूर तक दिखाई देता है। जी हाँ, जब दुश्मन दूर से आ रहा होता था तब इससे दिखाई दे जाता था। और ये वाला जो आप देख रहे हैं, इससे जब दुश्मन पास आ जाता था तब दिखाई देता था।
अब आप सोच रहे होंगे कि दूर वाला भी हो गया, पास वाला भी हो गया, तो ये तीसरा वाला ये जो छेद है ये किस लिए होता था? जी हाँ दोस्तों, ये वाला छेद होता था दुश्मन जब इस किले की दीवार के बिल्कुल करीब आ जाता था तब उसके ऊपर यहाँ से गरम तेल और खौलता हुआ जो पानी होता था वो डाला जाता था। सुरक्षा के इंतजाम बहुत तगड़े होते थे। और वैसे भी इस किले के अंदर जो थी, जो जयपुर का जो शाही परिवार है उसकी सेना ही होती थी। आमेर के किले में रहता था शाही परिवार और यहाँ पे रहती थी पूरी की पूरी सेना। तो दोस्तों हम मौजूद हैं जयगढ़ किले के अंदर और ये जयगढ़ का किला कैसे है खास अभी आपको बताता हूँ। इस जयगढ़ किले का निर्माण किसी एक राजा ने नहीं किया था, बल्कि सत्ताईस राजाओं ने, यानी कि सत्ताईस पीढ़ियां जो थी उन्होंने इस किले का निर्माण किया था। और टोटल समय जो इस किले के निर्माण में लगा था वो था सात सौ साल। जी हाँ, एक हज़ार छत्तीस के अंदर काकल देव ने इसके निर्माण कार्य को शुरू किया था, इसकी नींव रखी थी और नींव पूरी करवाने का श्रेय जाता है सवाई जय सिंह जी को, जय सिंह द्वितीय जी को, जिनके नाम पर इस किले का नाम रखा गया जयगढ़। जी हाँ, भले ही शुरू कोई भी करवाता था किसी निर्माण को, लेकिन जो निर्माण को पूरा करवाता था नॉर्मली नाम जो है उसी के ऊपर रखा जाता था। उसी तरीके से जैसे कि जयपुर शहर का नाम भी है जय सिंह जी के नाम पर, सवाई जय सिंह जी के नाम पर। कहा जाता है कि इस किले के अंदर एक बहुत बड़ा खजाना था और इस खजाने को जो है इंदिरा गांधी के टाइम पे यहाँ से निकाल कर ले जाया गया था। आपने एक फिल्म देखी होगी बादशाह, अजय देवगन वाली। उस फिल्म का जो कॉन्सेप्ट था वो इसी किले से जुड़ा हुआ था। जी हाँ, यहाँ की जो कहानी है वही उस फिल्म का बेस थी। आइए आपको दिखाते हैं वो खजाना था कहाँ, जैसा कि लोगों ने बताया है मैं वही बता रहा हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये जैसे चबूतरे जैसा दिख रहा है, बेसिकली ये है एक water tank. और इस water tank के अंदर जो है किले का जो पानी होता था, मतलब बारिश वाला जो बह के आता था, उसे यहाँ पे स्टोर किया जाता था। और इतना पानी होता था इसके अंदर स्टोर कि उससे लगभग दस हज़ार आदमी जो है दो साल तक पानी पी सकते थे, अपने काम में ले सकते थे। और इसी टैंक के नीचे चालीस फुट का ये जो टैंक है, इसके नीचे गुप्त तहखाने के अंदर कहा जाता है वो खजाना था, जिसे कि निकालकर यहाँ से ले जाया गया था।
बंद है मनीष।
हाँ, इसके अंदर जा नहीं सकते हम लोग, बंद है, लेकिन आपको थोड़ा बहुत दिखा सकते हैं।
ये देखिए, आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पे बंद है, अदरवाइज मैं आपको नीचे जाके भी दिखाता यह जो टांका है ये कैसा है। लेकिन इससे जुड़ी हुई जो बात है यह अपने आप में बेहद खास है दोस्तों। इस बात का कोई सबूत नहीं है, लेकिन लोगों में यह बात प्रचलित है कि वो जो खजाना था यहाँ पे उसको इंदिरा गांधी के टाइम पे यहाँ से निकाल के ले जाया गया था और ये जो जयपुर दिल्ली हाईवे है इसे भी शायद दो दिन के लिए आम जनता के लिए बंद कर दिया गया था।
साठ से सत्तर ट्रक खजाना यहाँ से ले जाया गया था, ऐसी जानकारी है।
अब सोचिए, इतना खजाना, उसकी कीमत क्या होगी। ये देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि इस बड़े चौक में स्थित तीन टांके जो थे पानी इकट्ठा करने के काम में आते थे। सबसे बड़ा टांका ढका हुआ है जो भैया आपने देखा, इसका पानी किले में रहने वाले सदियों से पीते आ रहे हैं। यहाँ सबसे बड़ा टांका जो है एक सौ अट्ठावन फीट लंबा, एक सौ अड़तीस फीट चौड़ा और चालीस फीट गहरा है। इसकी दीवारों में हवा आने के लिए खिड़कियां बनी हुई है ताकि पानी जो है वो फ्रेश रहे। और इस टांके के अंदर जो खंबे हैं वो हैं टोटल इक्यावन, जिन पर इसकी छत का निर्माण हुआ है। तो देखा आपने, यहाँ पे इस बोर्ड पे लिखा हुआ है कि नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में भारत सरकार ने यहाँ पे खजाने की तलाश में इस टैंक के पानी को खाली किया था और इसकी दीवारों की और फर्श की खुदाई की थी, क्योंकि इसकी इसका जो फर्श है इसके नीचे जो है वो तहखाना बताया जाता है। तो बात तो सच है दोस्तों, खजाना था तो सही, सबूत हमारे पास नहीं है, लेकिन हमें भरोसा तो है कि यहाँ पे खजाना था और उसे यहाँ से ले जाया गया था। दूसरी तरफ से मैंने आपको दिखाया था, इस तरफ से भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, पानी नजर आ रहा है अभी भी, और इसी पानी का यूज आज भी किले के अंदर किया जाता है।
पानी है भी उसमें।
और यहाँ है बाकी के दो टैंक, एक ये हो गया और एक वो। तो साठ लाख गैलन पानी होता था दोस्तों, बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा होता था इसके अंदर। और पुराने वाले जो लोग हैं वो बहुत ही समझदार थे, उनको पता था कि पानी की कीमत क्या है,
और सोने की कीमत क्या है ये भी पता था।
तभी वो सोने को इस पानी के नीचे, जी हाँ, चालीस फीट का ये जो टैंक है इसके नीचे तहखाना जो था उसके अंदर उसे रखा जाता था। लेकिन सरकार कम थोड़ी है, उनको भनक लग ही जाती है दोस्तों।
उनको भी पता था कि इसकी कीमत क्या है। शायद आज हिंदुस्तान में नहीं है वो।
हाँ, अगर वो हमारे इंडिया के ख़जाने में शामिल होता तो बहुत अच्छा होता। और ये खजाना जो था, ये मान सिंह जो थे, मुझे जहाँ तक नॉलेज है कि यह अफगानिस्तान में शायद लड़ाई करने के लिए गए थे और वहाँ से लेकर आए थे। अकबर की सेना के सेनापति थे, ये तो बात आप जानते ही हैं। लेकिन उन्होंने इस खजाने के बारे में अकबर को नहीं बताया था, बल्कि उन्होंने इसको यहीं पर रख लिया था।
अब ये मान सिंह जी और अकबर के बीच का मामला है, हम क्या जाने।
इसलिए हो सकता है कि ये खजाना किसी को नहीं मिला, ना अकबर को मिला ना मानसिंह जी को मिला।
सही बात है, जिसकी चीज़ उसी के पास में रहनी चाहिए, आप छीनेंगे तो भी आप उसका मज़ा नहीं ले पाएंगे। ये देखिए यहाँ पे किले के अंदर जैसे ही आप आते हैं जयबाण तोप से आगे तो पार्किंग के पास में ही है ये राजस्थान शिल्प ग्राम उद्योग का एक आउटलेट, और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल सकती है। तो देख रहे हैं आप, ये है जयगढ़ रेस्टोरेंट। आइए चलते हैं अंदर। अभी कोरोना की वजह से यहाँ पे भीड़ थोड़ी कम है, अदरवाइज नॉर्मल डेज में आपको बैठने की जगह नहीं मिलेगी। घुमाई से अभी हमने ले लिया है छोटा सा ब्रेक और हम जयगढ़ किले के अंदर ही स्थित जो ये जयगढ़ रेस्टोरेंट है इसके अंदर रुके हैं। तो दोस्तों अब आपको मिलवाता हूँ जयगढ़ रेस्टोरेंट के ओनर से। भाई साहब आपका नाम बताइए सर।
दिलीप सिंह।
तो दिलीप बना हमारे साथ में हैं और अब हम इन्हीं से जानते हैं इनकी हिस्ट्री के बारे में।
बिल्कुल। तो सर ये देख रहे हैं पिक्चर्स वगैरह, ये हिंदुस्तान टाइम दो हज़ार तीन के अंदर आया था।
हाँ जी,
ये मेरे दादाजी हैं जो राजा मान सिंह सेकंड के लिए खाना बनाया करते थे। ये जगह रॉयल फैमिली की तरफ से इनको गिफ्ट में मिला हुआ है पूरी प्रॉपर्टी। और यहाँ का खाने में वेज और नॉन वेज बहुत स्पेशल बनाते हैं। यहाँ की स्पेशल है शामी कबाब और चिकन बिरयानी, वेजिटेबल बिरयानी और और भी फूड वगैरह बहुत अच्छे बनते हैं।
वेज के अंदर स्पेशल
वेज के अंदर शाही वेज बिरयानी वगैरह बहुत स्पेशल बनाते हैं। शाही वेज बिरयानी, कढ़ाई पनीर एंड राजस्थानी थाली वगैरह बहुत स्पेशल बनाते हैं।
तो हम जो खाएंगे आज वो है यहाँ की खास जो वेज बिरयानी है वही खाएंगे, कुलदीप की पसंद है।
बिल्कुल श्योर, बहुत बिल्कुल बहुत बढ़िया बना के खिलाएंगे आपको।
बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके।
Thank you.
तो दोस्तों बिरयानी आ चुकी है, वेज बिरयानी। अब इसका मज़ा लिया जाए क्योंकि इसे खाने के बाद में ही हमारा जो ये किला घूमने का कार्यक्रम है फिर से शुरू हो पाएगा, तो डिले नहीं किया जाए और इसका मज़ा लिया जाए। कुलदीप तो स्टार्ट कर चुका है मेरे से पहले। <laughs>
सही है सर।
शानदार है दोस्तों, ट्राई करना आप भी। तो दिलीप बना मज़ा आ गया बिरयानी के अंदर। जल्दी फिर हाजिर होते हैं आपके पास। Thank you जी। तो बिरयानी का मज़ा ले लिया है, वेज बिरयानी का। अब देखा जाए शस्त्रागार को। ये देखिए, ये जो तोप है इसे कहा जाता था बदली, और मान सिंह जी के शासनकाल के अंदर इसका निर्माण हुआ था। और ये दुदुम्बी है जिसे बजाया जाता था। एक जैसी पिस्टल्स पॉइंट थर्टी एट बोर की एटीन सेंचुरी में बनी हुई।
और ये देखिए, यहाँ आप देख रहे हैं ये है बाजूबंद जो आर्म पे यहाँ पे बांधा जाता था लड़ाई के दौरान। और ये जो ढाल भी है जो इतनी खूबसूरत है कि आप घर में सजा सकें इसको। देखिए इस पे भी कितनी कलाकारी की गई है। यह सिर को बचाने के लिए हेलमेट, आप टोपी कह लें चाहे इसे, ये देखिए। और ये है मच्छवाण तोप, ये भी मान सिंह जी के टाइम पे बनी हुई है। इस पे चाप मंत्र भी है, धनुष है यहाँ पे, ये देखिए आप। इस तोप को बोला जाता था बाणजारी। ये देखिए आगे से ऐसी है और पीछे से ऐसी। इस तोप का नाम है शेरजंग और यह महाराजा बिशन सिंह जी के शासनकाल में बनी थी। और ये वाली जो तोप है इसे कहा जाता है रणचंडी, जो बनी थी सवाई जय सिंह जी के शासनकाल में। और ये देखिए, और यहाँ पे है परशु यानी कि कुल्हाड़ी, और उसका मंत्र भी आपने अभी देखा। यहाँ पे जो तोप है इसका नाम है भैरवी और यह सवाई जय सिंह जी के शासनकाल में बनी है। ये देखिए आप, इसके ऊपर भी कितनी बढ़िया कलाकारी की गई है। और इस तोप का नाम है माधुरी, लेकिन ये दीक्षित नहीं है, माधव सिंह जी के टाइम पे बनी हुई। नाहरमुखी कहा जाता है इस तोप को। क्यों कहा जाता है आप इसके मुंह को देख के समझ सकते हैं। नाहर के समान ही इसके मुंह को बनाया गया है, डिजाइन वैसी है। और भी बहुत सारी तोप हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये कुछ स्पेशल लग रही है और इस तोप का नाम है नागिन। ये देखिए, इससे एक साथ बहुत सारे गोले छोड़ते थे। रामबाण और शिवबाण तोप। और ये जो आप सामने देख रहे हैं ये लड्डू नहीं है बल्कि है तोप के गोले, जयबाण तोप का गोला। ये देखिए, यह पचास किलो का है। ये छोटे छोटे गोले हैं। और ये तीर और तरकश, तरकश ये है जिसके अंदर तीरों को रखा जाता था। और ये अलग अलग टाइप के तीर हैं। ये देखिए गन पाउडर टेस्टिंग मशीन है, बारूद की जांच की। ये जो आप देख रहे हैं ये पोटाश है और इसको बोला जाता था टाइम बॉम्ब। और पुराने ज़माने के रॉकेट कैसे होते थे आप देख सकते हैं। अब हम शस्त्रागार से बाहर आ चुके हैं और चलते हैं दूसरे सेक्शन की तरफ। तो ये जो आप देख रहे हैं ये है यहाँ पे किले के अंदर स्थित श्री हरिहर जी का मंदिर और वहाँ आगे की तरफ है श्री काल भैरव जी का मंदिर।
तो काकल देव जी जिन्होंने इस किले का निर्माण शुरू करवाया था, उन्हीं का बनवाया हुआ ये मंदिर है और इस किले के रक्षक माने गए हैं। तो आइए हरिहर जी के मंदिर के अंदर चलते हैं। ये देखिए आप, कितनी खूबसूरत प्रतिमा है, बहुत सुंदर। तो पंडित जी थोड़ा बहुत इस मंदिर के बारे में बताइए हमें।
बताता हूँ, श्री राम और हरिहर का मंदिर है, आठ सौ साल पुराना। इधर धनुष हाथ में भगवान राम है, दशावतार विष्णु जी का। इधर वाले आदि शिव जी, आदि विष्णु, त्रिशूल आदि शिव जी, चक्र आदि विष्णु जी, हरिहर श्री राम जी, आठ सौ साल पुराना।
धन्यवाद पंडित जी। तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे सेक्शन की तरफ। और ये देखिए यहाँ पे आप ऊंट की सवारी का मज़ा भी ले सकते हैं। चलिए अब महल क्षेत्र जो है उसके अंदर एंटर होते हैं। सामने है सुबट निवास। नॉर्मली जो जयपुर के राजा हैं वो आमेर के किले में ही रहा करते थे पहले, और युद्ध वगैरह ऐसी कोई इमरजेंसी हो जाती थी तब वो लोग यहाँ पे आ जाते थे। और उस दौरान इस सुबट निवास के अंदर, जिसे कि हम दीवाने आम भी कहते हैं, यहाँ पे जनता से जुड़ी हुई, आम जनता से जुड़ी हुई जो बातें होती हैं उनके ऊपर मंत्रणा होती थी, मीटिंग्स होती थी। ये आप देख सकते हैं जगह पूरी मेरे पीछे। यहाँ पे राजा खुद बैठा करते थे अपने मंत्रियों के साथ में, और यहाँ पे होती थी आम जनता। लेकिन यहाँ पे राजा विशेष परिस्थितियों में ही निवास करते थे, युद्ध जैसी आपातकालीन स्थितियों में। और अब दिखाते हैं आपको पुराने ज़माने के कूलर। पुराने ज़माने के कूलर कैसे होते थे, ऐसे होते थे। अब तो ये बहुत बुरी दशा के अंदर है, लेकिन इसको देख के हम फिर भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह पहले कैसा रहा है। आइए अब चलते हैं खिलबत्ती निवास की तरफ। शाम होने को है, हमारी परछाई देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। दीवाने आम से अब हम चलते हैं दीवाने खास। जी हाँ, दीवान ए आम, न कि दीवाने आम। आम दीवाने नहीं हुए हैं। तो मेरे पीछे आप देख रहे हैं यह कहलाता है खिलबत्ती निवास, जो कहलाता था दीवाने खास। इस दीवाने खास के अंदर महाराजा अपने मंत्रियों के साथ में, अपने सेनापति के साथ में खास मीटिंग किया करते थे और आम आदमी को यहाँ पे आने की इजाज़त नहीं होती थी। इसलिए आप देखेंगे कि ये वाला जो सेक्शन है दीवाने आम जितना बड़ा नहीं है। अब हम बढ़ रहे हैं लक्ष्मी निवास की तरफ, जहाँ पे महाराजा जो है आराम किया करते थे, विश्राम किया करते थे।
ऊपर जो आप देख रहे हैं वो छल्ले जैसे हैं, उनके अंदर यहाँ पे पर्दे लगे हुए होते थे और अंदर जो आप वो कुंदे देख रहे हैं उन पे लगे हुए होते थे वो हिलने वाले पंखे। यहाँ पे जो राजा जी हैं अपने परिवार के साथ में ही विशेष परिस्थितियों में आते थे। और ये जो आप देख रहे हैं नीचे की तरफ है बेसमेंट, वहाँ पे जो आम जनता राजा जी के साथ वाले जो होते थे दास दासियाँ वो सब आते थे और नॉर्मल कंडीशंस के अंदर यहाँ पे सैनिक रहा करते थे। वैसे jaigarh fort जो है यह रॉयल फैमिली की ही प्रॉपर्टी है, तो इसको वो लोग जो है शादियों के लिए, पार्टीज़ के लिए भी रेंट पे देते हैं। तो जो इच्छुक लोग हैं वो संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको रॉयल पार्टी ऑर्गेनाइज करनी है, मज़ा लेना है थोड़ी रॉयल लीगेसी का, तो आप यहाँ पे पार्टीज़ कर सकते हैं। कि ये जो है सीक्रेट गलियारा, ये एक भूल भुलैया टाइप में था और इमरजेंसी वाली स्थिति के अंदर यहाँ पे रॉयल फैमिली इसी से एग्जिट करती थी। जो सुरंग बताई थी मैंने आपको आमेर से शुरू होती है, उसका रास्ता भी यहीं आके आगे मिलता है। और ये देखिए भूल भुलैया जैसी है बिल्कुल, इसीलिए दुश्मन को आइडिया नहीं लगता था और वो
कौन सी गैलरी और गेट से पास हो जाएंगे, ऐसा वो डिसाइड नहीं कर पाते थे। इस पर।
हाँ जी वो एक जैसा लगता था तो उसको लगता था कि भटक के वो उसी जगह आ गया है, तो उसका माइंड डाइवर्ट कर देते थे और इतना टाइम काफ़ी होता था रॉयल फैमिली के निकलने के लिए। तो दोस्तों अब जिस सेक्शन में हम पहुंच गए हैं जयगढ़ किले के, यह है यहाँ का एंटरटेनमेंट सेक्शन होता था रॉयल फैमिली का। जी हाँ, कठपुतली का खेल यहाँ पे होता था और दर्शक कहाँ होते थे? दर्शक यहाँ होते थे। देखिए इस तरफ ऊपर जो आप देख रहे हैं वहां पे जो रॉयल फैमिली की लेडीज हैं वो बैठा करती थी और यहाँ पे नीचे महाराजा अपने दास दास लोगों के साथ में, और इस तरीके से यह उनका एंटरटेनमेंट थिएटर होता था। तो दोस्तों एंटरटेनमेंट तो हमेशा से ही रहा है लाइफ के अंदर, बस तरीके अलग अलग हो गए हैं। आज हम लोग वेब सीरीज ज़्यादा देखते हैं और अब आपको लेके चलते हैं भोजनशाला की तरफ, जहां पे पकती थी शाही डिशेज। ऐसे घूम घूम के आना पड़ता है, मतलब बंदा वास्तव में कंफ्यूज हो ही जाए। ये देखिए फिर से आपको ऐसे घूमना पड़ेगा और पहुंच गए हैं हम भोजनशाला में। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं महाराजा जयसिंह जी को दिखाया गया है अपने पूरे मंत्रियों के साथ में। इसी तरीके से वो भोजन किया करते थे।
फैमिली ऑफ जयपुर ऐसे अपना lunch dinner city, current royal family of Jaipur अभी भी ऐसी ही ट्रेडिशनल स्टाइल से अपना लंच और डिनर सिटी पैलेस में करते हैं। कोई बार त्यौहार होता है वैसे ही उस दिन ऐसे ही अपना लंच डिनर करते थे। महाराजा भवानी सिंह जी, जिनकी फ़ोटो में आप देख सकते हैं, वो फोटो लगी हुई है उधर, उसमें जो लेफ्ट में अकेले जो बैठे हुए दिखाए हुए हैं वही महाराजा ऑफ जयपुर थे भवानी सिंह जी, जिनकी रिसेंटली अभी दो हज़ार ग्यारह में डेथ हुई है।
तो चलिए अब लेके चलते हैं आपको रसोई में, जहां पे पकता था ऐसा शानदार खाना।
तो देख रहे हैं लेडीज ऐसे प्रिपरेशन करती थी और जेंट्स ऐसे, और बर्तन होते थे कुछ ऐसे। इस सेक्शन में होती थी अनाज की सफाई, तैयार किया जाता था उसे पिसाई के लिए, और यहाँ पे होती थी उसकी पिसाई। ये देखिए आप। और यहाँ पे है लेडीज का डाइनिंग हॉल। रॉयल लेडीज जो है यहाँ पे भोजन किया करती थी, लेकिन उनके लिए यहाँ ये जो एरिया देख रहे हैं आप, इसमें इसको पर्दे से कवर कर दिया जाता था, क्योंकि इसके बैक साइड में है यहाँ पे राजा जी का डाइनिंग हॉल। तो यहाँ के जो मर्द हैं वो औरतों को देख ना सके, इसलिए यहाँ पे पर्दा लगा दिया जाता था। और ये जो आप देख रहे हैं रास्ता, ये बेसमेंट में जाने के लिए है, फिलहाल ये बंद है। आम समय में वहां पे रहा करते थे सैनिक, और खास स्थिति में रहा करते थे राजा जी के दास दासी, जो भी उनके खास लोग थे। ये हम निकल के आ चुके हैं ललित मंदिर के अंदर। तो ये जो ललित मंदिर वाला सेक्शन है, यह राजा जी का रॉयल फैमिली का दूसरा वाला बेडरूम टाइप में होता था, जिसके अंदर वो सर्दियों के अंदर नहीं गर्मियों के अंदर आया करते थे, क्योंकि यहाँ पे इसको ठंडा करने के लिए खास व्यवस्था होती थी। ये देख रहे हैं आप, ऊपर भी झरोखे हैं, तो जो क्रॉस वेंटिलेशन की वजह से ये ठंडा रहता था। और अंदर आज भी इसके अंदर ये जो है ये पालकियां रखी हुई है, हाथी के ऊपर इनको रखा जाता था। और उस तरफ का जो रास्ता है वो है सागर छतरी, वहां से हम आमेर के सागर का नज़ारा देख सकते हैं। ये देखिए किले की दीवार जो है आगे तक जा रही है सागर तक, लेकिन ये टूटी हुई है। और वहाँ जो आप देख रहे हैं पानी भरा हुआ, उसे ही कहा जाता है सागर, जिसका एक रास्ता जो है आने का वो आता है आमेर के किले से और वहाँ से होते हुए पन्ना मीणा के कुंड के पास से। दोस्तों सागर में जो वो सामने आप मंदिर देख रहे हैं वहाँ मेरे पीछे, वहीं पे दबंग थ्री का जो एक गाना भी शूट हुआ था सलमान और सोनाक्षी वाला। ये देखिए यहाँ पे होता था फव्वारा, फिलहाल पानी नहीं होने की वजह से यह सूख गया है। अब मैं व्लॉग के बीच में आपको देना चाहता हूँ एक और वर्ड, जैसा कि मैंने लास्ट व्लॉग में भी आपको दिया था। लास्ट व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था वर्ड, वो था नैना। और इस व्लॉग के अंदर मैं आपको जो वर्ड दे रहा हूँ वो है बादल। तो बादल से जो भी आपके माइंड में गाना आता है वो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा।
बादल पे पांव है या छूटा गांव है, देखो भाई चल पड़ी अपनी ये नाव है। जी हाँ, अब हम भी चलेंगे यहाँ से आगे दूसरे सेक्शन की तरफ, और आप अपनी पसंद का गाना बादल वर्ड से जो भी है वो व्लॉग देखने के बाद में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और दोस्तों अब हम आ गए हैं उस हिस्से की तरफ जहां पे अजनबी फिल्म का एक गाना शूट किया गया था करीना कपूर के ऊपर, और वो गाना था मेरी जिंदगी में अजनबी का इंतजार है। जी हाँ, अब आप वापस से देखेंगे तो आपको उसके अंदर ये जयगढ़ वाली लोकेशन दिखाई देगी।
याद नहीं मेरे को अजनबी का गाना कौन सा था।
मेरी जिंदगी में अजनबी का इंतजार है। कुलदीप को मैं ज़बरदस्ती दिखाया करता था फिल्में। कुलदीप इतनी जल्दी फिल्में देखता नहीं था, मैं दो तीन बार बोलता था तब जाके बाद में फिर ये फिल्म देखता था, और कई बार तो चीटिंग कर लेता था, बीच बीच में से ये देख लेता था क्योंकि इसको मालूम है मैं सवाल करूंगा। <laughs> चालाकी। ये देखिए सूर्यदेव नीचे जाने के लिए तैयार हैं और ये उड़ गए हैं कबूतर महाशय। और यहाँ से आप जो ये सेक्शन देख रहे हैं ये है इस किले का गार्डन वाला सेक्शन, जहाँ पे पार्टीज हुआ करती हैं। और वो जो आप जगह देख रहे हैं वहाँ पे लाल बादशाह के अंदर अमिताभ बच्चन को शायद लटकाया गया था। लाल बादशाह की शूटिंग भी यहीं पे हुई थी। और साथ ही यहाँ पे एक और बॉलीवुड फिल्म शूट हुई थी, उस टाइम पे मैं भी यहाँ पे मौजूद था शूटिंग देखने के लिए, और उस फिल्म का नाम था हमराज। हमराज फिल्म का जो क्लाइमैक्स था जिसके अंदर अमीषा पटेल आती है बॉबी देओल को बचाने के लिए, अक्षय खन्ना उस पर हमला करता है, वो जो सीन है पूरा का पूरा वो यहीं पे शूट हुआ था। वैसे पहले जो उनकी प्लानिंग थी हमराज की, क्लाइमैक्स में वो लोग अक्षय खन्ना को उस तरफ लटकाना चाहते थे, लेकिन बाद में क्लाइमैक्स जो है वो चेंज कर दिया गया था। अब आपको दिखाते हैं जयगढ़ के किले से आमेर का शानदार नज़ारा। ये देखिए एक बार फिर से आप सागर को, दोनों सागर देख सकते हैं आप, दिख रहे हैं। और वो रहा आमेर का किला। अगर आपने आमेर के किले का व्लॉग नहीं देखा है तो आप वीडियोस वाले सेक्शन में जाइए और आप वहां से देख सकते हैं आमेर के किले का फुल टूर पूरी इंफॉर्मेशन के साथ में। फिलहाल आप देखिए आमेर के किले को और आमेर गांव के नज़ारे को। दोनों तरफ से आप यहाँ आ सकते हैं। देखिए हम लोग आए हैं इस तरफ से ही यूं घूमते हुए यहाँ पे, और ये रहा गार्डन। और ये जो ठीक ये जो छत आप देख रहे हैं इसके नीचे ही अमिताभ बच्चन को लाल बादशाह के अंदर लटकाया गया था।
वहाँ से आमेर के किले की जो गुप्त सुरंग है वो यूं आती है और आगे कहीं पे वो बीच में ओपन हो जाती है और फिर जयगढ़ किले के अंदर तक आ जाती है। ये देखिए सनसेट का शानदार नज़ारा देख रहे हैं आप। इसी जगह जहां कुलदीप खड़ा है यहीं पे करीना ने डांस किया था मेरी जिंदगी पे।
अरे यार करीना ने किया था।
<laughs> अरे तो तेरे से थोड़ी करवा रहा हूं मैं, तो बता रहा हूं यार। <laughs> नाराज मत हो। <laughs> ये देखिए आप, गार्डन के इस हिस्से में महाराजा बैठा करते थे। ये रॉयल लेडीज वाले बेडरूम के अंदर हम आ चुके हैं। ये देखिए झरोके से फिर से आमेर का किला। सच में भूल भुलैया जैसा ही है दोस्तों, एकदम से आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या मैं यहाँ पहले आ चुका हूँ, क्योंकि एक जैसा ही लगता है सब कुछ। तो चलिए अब चलते हैं किले के लास्ट सेक्शन तोप खाने की तरफ। तो यहाँ है बजरंग बाण तोप और तोप कारखाना, जहाँ पे तोपों का निर्माण होता था। ये देखिए बजरंग बाण तोप के दर्शन कीजिए आप। यह भी बड़ी है लेकिन जयबाण तोप के सामने कुछ नहीं है। बत्तीस बैलों द्वारा इसे खींच के युद्ध भूमि में ले जाया गया था। तो यहाँ इस तरफ है तोप कारखाना। तोप बनाने के जो सांचे होते हैं ये पड़े हैं यहाँ पे। ये देखिए आप, गणेश जी का मंदिर भी है तोप खाने के अंदर कारखाने में। और ये हिस्सा कुछ ऐसा है। तो दोस्तों इसी कारखाने में जयबाण तोप का भी निर्माण हुआ है। उसके अलग अलग हिस्सों को बनाया गया और बाद में उनको जोड़ा गया। ये भट्टी है, ये देखिए। तो दोस्तों इसी के साथ जयगढ़ किले का ये दर्शन, जयगढ़ किले का ये जो टूर है यहीं पे समाप्त होता है। समाप्त होता है हमारा जयगढ़ का ये व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको बाकी के व्लॉग्स के जैसे भी ये व्लॉग भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप जानते हैं आपको करना क्या है। आपको इसे लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करके अपने विचार मुझे बताने हैं। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो आपको सब्सक्राइब बटन को हिट करना है और बेल आइकन को हर हाल में दबाना है, क्योंकि बेल आइकन के दबाने के बाद में आप जो ऑल वाला जो सेक्शन है उसको सेलेक्ट करेंगे तभी आपको सारे नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। अदरवाइज आपको पता ही नहीं चलेगा कि नया व्लॉग कब आया है। ठीक है, तो घूमते रहिए, घुमाते रहिए, लाइफ में हमेशा मुस्कुराते रहिए।